Hello hello hello. Kalpant dhyan साधना में सभी साधकों का स्वागत है। सभी को प्रणाम। ओम। आज की साधना के लिए किसी भी आसन में सहज होकर बैठ जाएँ। किसी भी आसन में सहज होकर बैठ जाएँ। आँखें कोमलता से बंद, हाथों को ज्ञान मुद्रा में रखें, कमर गर्दन सीधी और शरीर को स्थिर रखते हुए सहज होना है, सहज होते जाना है। शरीर को स्थिर रखते हुए सहज होते जाना है। सहज प्रत्येक श्वास के साथ, प्रत्येक श्वास के साथ सहज होते जाना है और जागृत होती हुई एनर्जी, जागृत होती हुई ऊर्जा, ऊर्जा की तरंगें, एनर्जी की तरंगें, जागृत होती हुई एनर्जी की तरंगों का एहसास, ऊर्जा की तरंगों का एहसास, सूक्ष्म से सूक्ष्म तरंग का एहसास, सूक्ष्म से सूक्ष्म ऊर्जा का एहसास। वो ऊर्जा की तरंग वो शरीर में फैलती जा रही है, फैलती जा रही है। पूरे शरीर में शरीर के रोम रोम में ऊर्जा बहती जा रही है। गहरी ऊर्जा, गहरा ध्यान, और गहरे ध्यान में इस ऊर्जा के साथ डूबते जाना है। इस संसार में सब कुछ नश्वर है, कुछ भी नश्वर नहीं, और सब कुछ बहता चला जाता है, कुछ भी स्थायी नहीं है। हर चीज खोती चली जाती है। हर चीज, हर शब्द, हर ज्ञान, सब कुछ खोता चला जाता है। इस जीवन को जैसा हम चाहते हैं वैसा ही प्रतिक्रिया करता चला जाता है। अगर हम नकारात्मक सोचते हैं तो नकारात्मकता बढ़ती चली जाती है। वहीं अगर सकारात्मक हो जाते हैं तो सकारात्मकता बढ़ती चली जाती है।
जीवन एक दर्पण के समान है और लाखों दर्पण हैं चारों तरफ। प्रत्येक चेहरा एक दर्पण है, प्रत्येक चेहरा एक दर्पण। जिस ढंग से भी जीवन जीते हैं उन चेहरों में प्रतिबिंब प्रकट होता है। जीवन के प्रति क्रोध से भरते हैं तो प्रतिक्रिया में क्रोध मिलना शुरू हो जाता है। ऐसे ही हम जो कुछ भी करते हैं प्रतिक्रिया में वही वापस मिलना शुरू हो जाता है। तो जीवन को बदलने का प्रयास नहीं करना है और सहज हो जाना है। स्वयं को बदलना, जीवन स्वयं बदल जाएगा। स्वयं को बदलना तो जीवन अनायास ही सुंदर हो जाता है। समाज को, संसार को, मित्र को, पड़ोसी को, रिश्तों को, संबंधों को, पति को, पत्नी को या बच्चों को, किसी को बदलने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि पहली तो आप उसको बदल ही नहीं सकते और उसको बदलने की दिशा में चल रहे हैं तो बहुत जटिल है, बहुत मुश्किल है, यहाँ तक कि यह संभव है ये पूरा जीवन छोटा पड़ जाएगा, लेकिन उसको नहीं बदल सकते। तो बदलाव स्वयं में लाने हैं। इस संसार में कुछ भी बदलने की कोशिश नहीं करनी है, केवल स्वयं के अंदर बदलाव।
स्वयं इस संसार में आए हैं एक मेहमान की तरह, जो कुछ दिन ठहरते हैं और फिर चले जाते हैं। तो ठीक ऐसे ही ये चेतना भी कुछ समय के लिए इस संसार में आई है मेहमान बनकर और एक दिन विदा हो जाएगी। तो इस संसार को कैसे बदल सकते हैं? संसार तो अनंत है, अनंत समय से निरंतर ऐसे ही चल रहा है, इसको बदलने का प्रयास व्यर्थ है। संसार को बदला जा सकता है, ये केवल एक नासमझी और व्यर्थ बात है। अपना एक गहरा एक गहरा आकर्षण इस बात से होता है क्योंकि हम दूसरे को अपने से जोड़ ना रख कर रखना चाहते हैं। यही आकर्षण कि हर व्यक्ति दूसरे से जुड़ना चाहता है और हम अपनी जिम्मेदारी दूसरे के ऊपर छोड़ देना चाहते हैं। दूसरे व्यक्ति से जुड़कर अपनी जिम्मेदारी दूसरे के ऊपर छोड़ने का साहस हो जाता है या दूसरे का सहारा मिल जाता है, और इसीलिए हम उसको बदलना चाहते हैं कि वो निरंतर हमारी जिम्मेदारी संभाले। और इसी कारण से हम हमेशा दुखी भी होते हैं, कष्ट में भी होते हैं। ये जीवन स्वयं का है, स्वयं ही संभालना है, हर चीज की जिम्मेवारी भी स्वयं की है।
और जब ये बात समझ में आ जाती है तो आकर्षण खत्म हो जाता है। जब इस सत्य को स्वीकार कर लेते हैं, यह ध्यान में जान जाते हैं कि ये चेतना, ये आत्मा, इसका किसी से कोई संबंध नहीं है। हर व्यक्ति अकेला दुनिया में आता है और अकेला ही चला जाता है, ना किसी को साथ लाता है, ना किसी को साथ लेकर जाएगा। तो बीच का जो ये आकर्षण है, यह सत्य है, केवल जरूरतों के बस है। और जिस दिन ये बात स्वीकार हो जाती है कि हम ही पूर्ण रूप से जिम्मेदार हैं हर चीज के, चाहे वो सुख हो या दुख, तो हम पे अपने जीवन को बदलना शुरू कर सकते हैं, स्वयं के बदलाव शुरू कर देते हैं। स्वयं के बदलाव विशाल परिवर्तन लाते हैं और वो परिवर्तन जीवन को सुख, शांति, आनंद से भर देता है। जब हम दुखी होते हैं तो उस दुख का कारण दूसरे को ठहराते हैं। कोई भी किसी भी तरह का बहाना, इसने मुझे दुख दिया, इस कारण से मैं दुखी हूँ। ऐसा लगता है कि सामने वाले व्यक्ति के कारण ही मैं दुखी हूँ, या इस समाज की किसी स्थिति के वजह से, सरकार की वजह से, समाज की वजह से, अर्थव्यवस्था की वजह से कोई नियम लगा दिया, टैक्स बढ़ गया, सरकार की वजह से दुखी हो गए। और अंत में ईश्वर जिम्मेदार है। सबको जिम्मेदार ठहराने के बाद कि है भगवान, ये नहीं होना चाहिए था जो तूने कर दिया।
किसी की जवान मृत्यु हो जाती है तो कहते हैं कि हे भगवान, ये तो गलत कर दिया, ये नहीं होना चाहिए था, ऐसा तो ये नहीं करना चाहिए था, किसी को कुछ नहीं मिला, हे भगवान तूने मुझे कुछ नहीं दिया। तो हमेशा दूसरे के ऊपर जिम्मेदारियां डालते चले जाते हैं और दुखी होते चले जाते हैं। स्वयं को निर्भर करने की कोशिश तो करते हैं लेकिन हो नहीं पाते। ईश्वर पर जिम्मेदारियां भी डालते हैं और ईश्वर में विश्वास भी नहीं करते। तो ईश्वर को ही बदलना पड़ेगा क्या? हम ईश्वर के प्रति जब आगे बढ़ते हैं, मंदिरों में जाते हैं, कर्मकांड करते हैं, पूजा पाठ करते हैं या ध्यान करते हैं, या उस ईश्वर के प्रति जो कुछ भी करते हैं, और हमारे मन में कोई इच्छा होती है कि इच्छा पूरी हो जाए और वो इच्छा पूरी ना हो, तो हम तुरंत दोष दे देते हैं कि ऐसे ईश्वर का भी क्या फायदा जो मुझे ये भी नहीं मिला। किसी संत ने आशीर्वाद दिया और वो फलित नहीं हुआ, या किसी गुरु ने कुछ कहा और वो फलित नहीं हुआ, तो तुरंत कहते हैं कि वो गुरु कुछ नहीं जानता। हजारों बार उसकी कही बात फलित हो गई लेकिन एक बार फलित नहीं हुई, तो तुरंत उस गुरु को बुरा मना मानने लगते हैं, बेकार मानने लगते हैं। तो हर चीज को अगर हम चाहते भी हैं तो अपनी जरूरतों के अनुसार, चाहे वो परमात्मा हो, चाहे पति हो, पत्नी हो, बच्चे हो, या फिर कोई और, जिस किसी के भी प्रति आकर्षण है, हम अपनी जरूरतों के अनुसार उसको चाह रहे हैं।
और जो जरूरतें पूरी नहीं करता उसी के विरोध में होते चले जाते हैं। चाहे फिर वो स्वयं परमात्मा ही क्यों ना हो, हम उसके विरोध में हो जाएंगे। चाहे वो कोई गुरु ही क्यों ना हो, हजारों गुरु इस तरह से बदलते चले जाते हैं जीवन में, ऐसे ही हजारों संबंध बदलते चले जाते हैं। आकर्षण खत्म हो जाता है। अगर सामने वाला हमारी मान्यताओं के ऊपर, हमारी स्मृतियों के ऊपर या फिर हमारे विचारों के ऊपर खरा ना उतरे तो हम तुरंत बदल जाना चाहते हैं, उससे दूर हो जाते हैं। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि हमेशा हम यही चाहते हैं कि सब कुछ बदल जाए। ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि ऐसा करो, वैसा मत करो, इसको ठीक कर दो, इसको मेरे अनुरूप कर दो, इसको मेरे खिलाफ कर दो। बड़ी अद्भुत कहानी है इस जीवन की, अद्भुत रहस्य भी है। हम हमेशा अस्तित्व में जो कुछ भी हमारे चारों तरफ है उसी को जिम्मेदार ठहराते हैं हर दुख का। सुख में हम कभी नहीं कहेंगे कि हे ईश्वर, तेरी बड़ी कृपा हुई, तूने मुझे ये दे दिया, जिससे सुख मिला। उसको कभी नहीं कहेंगे कि तेरी वजह से आज मुझे इतना सुख मिला है, इतना आनंद मिला है। हम प्रार्थनाएं कितनी भी करें, लेकिन गहराई में एक शिकायत ही है। हर स्थिति में एक शिकायत है कि अब जो कुछ भी जिम्मेदार केवल तुम हो, मैं कुछ भी नहीं।
हर चीज की जिम्मेदारी दूसरे के ऊपर छोड़ते चले जाते हैं। तो जीवन कोई करता नहीं है, वह तो एक दर्पण है, वह किसी के प्रति कुछ नहीं करता। सिद्ध पुरुषों के साथ वह अलग ढंग से कार्य करता है और सामान्य व्यक्ति के साथ अलग ढंग से, ऐसा नहीं है। दर्पण वही होता है, संसार वही है, व्यवस्थाएं वही हैं, सब कुछ वही है, कुछ नहीं बदलता, कुछ भी नहीं बदलता। संसार या दर्पण बिल्कुल एक है। हम दर्पण में स्वयं के रूप को देखते हैं, संसार में भी हम स्वयं के रूप को देखते हैं। हम जैसे होंगे दर्पण वैसा ही स्वरूप दिखाएगा। ऐसे ही जैसे हमारे भाव होंगे, जैसे हमारे विचार होंगे, जैसे हमारी सोच होगी, सारा संसार वही प्रतिबिंब दिखाएगा। अच्छे व्यक्ति को अच्छे व्यक्ति मिलते चले जाते हैं, सत्संगी को सत्संगी व्यक्ति मिलते चले जाते हैं, ध्यान करने वालों को ध्यानी व्यक्ति मिलते चले जाते हैं, सिद्ध पुरुषों को सिद्ध पुरुष मिलते चले जाते हैं, वहीं शराबी को शराबी मिलते चले जाते हैं, जुआरी को जुआरी मिलते चले जाते हैं। तो जो जैसा है संसार वैसा ही सामने प्रकट करता चला जाता है। स्वयं का ही प्रतिबिंब है ये संसार, स्वयं का ही दर्पण है। इसलिए अगर कुछ बदलने को है तो वह स्वयं का अपना चेहरा, अपना भाव, अपने अंदर की दृष्टिकोण, सब कुछ अपने अंदर है। हम कहते हैं कि सारा संसार हमारे विरोध में खड़ा है, सब कोई मेरे विरोध में हो गया है, लेकिन कोई विरोध में नहीं होता। विरोध में होने की श्रृंखला तो शुरुआत तो बहुत पहले स्वयं ने कर दी थी, आज तो उसका दर्पण प्रतिबिंब प्रकट हुआ है।
अगर कोई शत्रुता अनुभव करता है तो इसकी शुरुआत कहीं ना कहीं तो हुई है, या कोई मित्रता अनुभव करता है। हर व्यक्ति आपसे जुड़ा रहना चाहता है, हर व्यक्ति आपसे मिलकर आनंदित होता है, तो ये श्रृंखला बहुत पुरानी है। इसके बीज तो बहुत पहले से डाल दिए गए हैं। आपने जो बोया है वही निरंतर मिल रहा है। संसार आपका स्वयं का प्रतिबिंब है, तो स्वयं को बदलना है, न संसार को बदलना है, न किसी और को बदलना है। चुनने की स्वतंत्रता स्वयं की है। दुखी होना है या सुखी, यह स्वयं पर निर्भर करता है। किसी दूसरे का कोई संबंध नहीं है। संसार तो जैसा है वैसा ही रहेगा। स्वयं से शुरुआत कर सकते हैं, स्वयं शांत हो सकते हैं, स्वयं आनंदित हो सकते हैं, स्वयं गहरे नृत्य में खो सकते हैं, स्वयं गहरे ध्यान में खो सकते हैं, स्वयं अनंत ऊर्जा में खो सकते हैं, स्वयं ही उस परमात्मा की गोद में समाहित हो सकते हैं। जो कुछ कर सकते हैं वो स्वयं कर सकते हैं। स्वयं उस परमात्मा से प्रेम, स्वयं के साथ उस परमात्मा से प्रेम करें, या इस गुरु से प्रेम करें, या इस संसार से प्रेम करें, या किसी से भी प्रेम करें, तो निस्वार्थ प्रेम, जिसमें कोई स्वार्थ ना हो, पूर्णतः निस्वार्थ, कोई इच्छा ना हो। आज कोई इच्छा पूरी ना हुई तो उस परमात्मा से ये ना कहें कि हे परमात्मा तूने यह क्या कर दिया। जो कुछ हुआ है उसको स्वीकार कर लें, उसके प्रति कोई दुख की भावना नहीं है। जो हुआ सब अच्छा है, जो उसने किया वो सब अच्छा है, हम जो कर रहे हैं वो अच्छा है, वो जो कर रहा है वो भी अच्छा है, इसलिए कोई शिकायत नहीं है। अगर शिकायत है तो इसका मतलब अभी अधूरापन है। जिस दिन जीवन की सारी शिकायतें खत्म हो जाएं, इस संसार के प्रति, इस जीवन के प्रति, और उस परमात्मा के प्रति भी सारी शिकायतें, क्योंकि अगर किसी व्यक्ति से दुखी हैं तो भी हम परमात्मा को दोष देते हैं कि हे परमात्मा, मेरी किस्मत में क्या ऐसा ही बेटा लिखा था, मेरी किस्मत में क्या ऐसा ही पति लिखा था, या मेरी किस्मत में ऐसी ही पत्नी लिखी थी। तो हम हमेशा दोष उस परमात्मा का देते हैं। तो जहाँ कोई शिकायत ना रहे, समझ शिकायतें खत्म हो जाएं, तो समझो कि आप स्वयं को बदलने के लिए तैयार हो चुके हो। तो स्वयं को बदलना है, स्वयं को आनंदित होना है। आपके आनंद में कोई दखल नहीं दे सकता, आपके सुख में, आपके दुख में कोई दखल नहीं दे सकता। आप सुखी हैं, कोई आकर आपको दुखी नहीं कर सकता जब तक आप स्वयं न चाहें। आप खुश हैं, आप शांत हैं, आप आनंदित हैं, तो कोई आपको विचलित नहीं कर सकता जब तक आप स्वयं न चाहें। तो जब सब शिकायतें खत्म हो जाती हैं तो गहरा सुख, गहरा आनंद प्रकट होता है और परमात्मा स्वयं प्रकट हो जाता है। तो इस गहराई में उस परमात्मा की ऊर्जा के साथ निर्भर होते हुए बिना किसी शिकायत के उस परमात्मा के संसार में प्रवेश करना है। उस परमात्मा के संसार में प्रवेश करना है प्रेम के साथ, आनंद के साथ, शांति के साथ, नृत्य के साथ, खुशियों के साथ इस संसार में खोते चले जाना है। अंदर का संसार, स्वयं का संसार, परमात्मा का संसार, इसमें खोते चले जाएं, खोते चले जाएं, खोते चले जाएं, खोते चले जाएं, खोते चले जाएं।
जो भी अनुभव हो रहे हैं, जो भी एहसास हो रहे हैं, उन अनुभवों को करते हुए, उन एहसासों को करते हुए धीरे धीरे चेतना में वापस आने के लिए तैयार हूँ। शरीर का एहसास, श्वासों का एहसास और दो गहरे लंबे श्वास, दो गहरे लंबे श्वास। हाथों की उंगलियों में हलचल करें, हथेलियों पर रब करें, गर्म करें, आंखों पर लगाएं, चेहरे पर लगाएं और धीरे धीरे आंखें खोलते हुए चेतना में वापस आ जाएं। ओ, सभी चेतना में वापस आ जाएं। और किसी साधक का कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हैं, किसी को कुछ कहना हो तो कह सकते हैं।